Hello friends, welcome to Literary Love. Channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। साथ ही अब आप हमें फेसबुक पे भी फॉलो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Indian poet Nissim Ezekiel की एक पोएम के बारे में जिसका नाम है Goodbye Party For Miss Pushpa T S. Friends, इस पोएम में एक तरह की स्पीच दी गई है, एक फेयरवेल स्पीच है मिस पुष्पा के लिए, जो कि कुछ दिनों में अपनी कंट्री इंडिया को छोड़कर किसी दूसरी कंट्री में जा रही है। जो स्पीकर है वो एक फेयरवेल स्पीच दे रहा है मिस पुष्पा के लिए और बताता है कि मिस पुष्पा कैसी हैं, मगर उनके स्पीच देने का जो अंदाज़ है वो इस पोएम को ह्यूमरस बनाता है। पहला रीज़न है उनका use of Indian English. Friends, पहले के समय में जब इंडिया में ब्रिटिशर्स आए हुए थे और इंडिया आज़ाद नहीं हुआ था, तो बहुत से लोग इंग्लिश बोलने की कोशिश करते थे लेकिन उतनी फ्लुएंटली नहीं बोल पाते थे। उसे बाबू इंग्लिश कहा जाता था, जो बड़े पोजीशन पर जो इंडियंस रहते थे वो बोला करते थे, लेकिन उसमें बहुत सारी ग्रामेटिकल मिस्टेक्स होती थीं और बहुत सारे वर्ड्स ऐसे थे जो सही नहीं होते थे। तो इस पोएम में कुछ उसी तरह का सीक्वेंस बनाया गया है। साथ ही यहाँ पर जो स्पीकर है वो एक बहुत ही ह्यूमरस पर्सन लग रहा है, इसलिए क्योंकि उसमें पब्लिक स्पीकिंग स्किल्स नहीं है। जब आप पब्लिक को इंट्रोड्यूस करते हैं और एक स्पीच देते हैं तो आपके मुंह पर एक कंट्रोल, एक फ़िल्टर होना चाहिए कि आपको क्या बोलना है, क्या नहीं बोलना है। लेकिन जो स्पीकर है वो टॉपिक से भटक जाता है और अपना पर्सनल एक्सपीरियंस देने लगता है, तो इसलिए भी ये पोएम थोड़ी फ़नी हो जाती है। फ्रेंड्स, Nissim Ezekiel एक Indian Jewish poet, actor, playwright, editor और आर्ट क्रिटिक थे। उनका जन्म हुआ था 16 दिसंबर 1924 में और उनकी डेथ हुई थी 9 जनवरी 2004 में। साथ ही उन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला था 1983 में। उनकी फेमस वर्क्स में Night of the Scorpion, Latter Day Palms ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड कर समझने की कोशिश करते हैं। Friends, our dear sister is departing for foreign in 2-3 days. यानी दोस्तों, हमारी प्यारी बहन जा रही है, कहाँ जा रही है तो फॉरेन, फॉरेन जाने वाली है, विदेश जाने वाली है 2-3 दिनों में। और ये डियर सिस्टर कौन है तो miss Pushpa. And we are meeting today to wish her bon voyage. और आज हम यहाँ पर मिल रहे हैं उसे बॉन वॉयज विश करने के लिए, यानी उसे सेफ जर्नी विश करने के लिए और उसे गुड बाय कहने के लिए। यानी इस फर्स्ट स्टैंजा को पढ़कर ही हमें ये पता चल जाता है कि पोएट जो है वो एक फेयरवेल स्पीच देने वाला है। ये स्पीकर एक फेयरवेल स्पीच दे रहा है एक वुमेन के लिए जो कि विदेश जाने वाली है।
You are all knowing friends what sweetness is in Miss Pushpa. Friends, पहली लाइन को पढ़कर ही आपको पता चल गया होगा कि ये जो इंग्लिश है ये सही नहीं है। You are all knowing friends नहीं होना चाहिए, you know friends इस तरह से करके होना चाहिए। तो पोइट यहाँ पर कहते हैं कि दोस्तों आपको तो पता ही है कि मिस पुष्पा जो है वो कितनी स्वीट है, उनके अंदर कितनी मिठास है, वो कितनी अच्छी है, उनका बिहेवियर कितना अच्छा है। I don't mean only external sweetness but internal sweetness. यानी मेरा मतलब सिर्फ एक्सटर्नल स्वीटनेस से ही नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि मिस पुष्पा जो है वो बाहर से बड़ी अच्छी दिखती हैं, देखने में बड़ी प्यारी हैं, नहीं, इंटरनल स्वीटनेस से भी है, क्योंकि वो दिल से भी बड़ी अच्छी हैं, दिल की साफ़ हैं और लोगों की केयर करती हैं। Miss Pushpa is smiling and smiling even for no reason but simply because she is feeling. यानी मिस पुष्पा जो है वो मुस्कुराती है और मुस्कुराती ही रहती है जब कोई रीज़न भी नहीं होता, बिना वजह मुस्कुराती ही रहती है, सिर्फ इसलिए क्योंकि उसका मन करता है। यानी एक तरह से जो पोएट है वो बताना चाहता है कि मिस पुष्पा जो है वो बहुत ही स्माइलिंग पर्सन है, हमेशा खुश रहती है, लेकिन उसका चॉइस ऑफ वर्ड्स थोड़ा यहाँ पर वियर्ड हो गया है। Miss Pushpa is coming from very high family. यानी मिस पुष्पा जो है वो बहुत ही हाई फैमिली से, एक अपर क्लास फैमिली से बिलोंग करती हैं। Her father was renowned advocate in Bulsar और सूरत। यानी उनके फादर जो थे वो एक जाने माने एडवोकेट थे, एक वकील थे बलसर में या सूरत में। I am not remembering now which place. मुझे याद नहीं आ रहा कि कौन सी जगह पे थे, या तो बलसर में थे या सूरत में थे, लेकिन मुझे जगह सही से याद नहीं है। सूरत, अ यस, यानी सूरत, हाँ हाँ सूरत, सूरत में काम करते थे। Once only I stayed in Surat with family members of my uncle's very old friend. यानी एक बार ही मैं सूरत में रहा हूँ अपने अंकल के पुराने दोस्त के फैमिली मेम्बर्स के साथ। यानी यहाँ पर जो स्पीकर है वो अपना खुद का एक्सपीरियंस शेयर करने लगा। उसे मिस पुष्पा के बारे में कहना था, लेकिन वो अपना ही एक एक्सपीरियंस बता रहा है जब वो सूरत गया था और एक फैमिली के साथ वहाँ पर रुका था। His wife was cooking nicely, that was long time ago. और उनकी जो वाइफ थी वो बड़ा अच्छा खाना बना रही थी और इस बात को काफ़ी समय बीत गया है। यानी यहाँ पर स्पीकर अपना खुद का एक इंसिडेंट बता रहा है।
Coming back to Miss Pushpa, she is most popular lady with men also and ladies also. यानी स्पीकर कहता है कि ठीक है, वापस से मिस पुष्पा पे आते हैं, वो सबसे पॉपुलर लेडी है मेंस में भी और लेडीज़ में भी। यानी सिंपली कहा जाए तो जो मिस पुष्पा है वो बहुत पॉपुलर है, सभी उन्हें जानते हैं, जो मेन हैं वो भी जानते हैं, जो फीमेल हैं, लेडीज़ हैं, वो भी उन्हें जानती हैं। Whenever I say her to do anything, यानी जब भी मैं उनसे कहता हूँ कुछ करने के लिए, she was saying just now only I will do it. तो वो हमेशा ये कहती है कि मैं अभी तुरंत इसे कर दूँगी। That is showing good spirit, यानी ये उनके गुड स्पिरिट को दिखाता है, दिखाता है कि किस तरह वो काम करना चाहती हैं, लोगों की हेल्प करना चाहती हैं। I am always appreciating the good spirit, और मैं हमेशा उनके अच्छे स्पिरिट की, उनके गुड स्पिरिट की, हार्डवर्क की तारीफ़ करता हूँ, उन्हें अप्रिशिएट करता हूँ। Pushpa miss is never saying no, यानी पुष्पा मिस जो है वो कभी नो नहीं कहती, किसी काम के लिए मना नहीं कहती हैं। Whatever I or anybody is asking, she is always saying yes. यानी जो भी काम मैं कहता हूँ या कोई और उनसे कहता है, वो हमेशा उन्हें येस में रिप्लाई देती हैं, कभी किसी की हेल्प करने के लिए नो नहीं कहती। And today she is going to improve her prospect, और आज वो अपने इस प्रॉस्पेक्ट को, इस आदत को और भी ज़्यादा इम्प्रूव करने वाली हैं। And we are wishing her bon voyage, और हम उन्हें शुभ यात्रा विश करने आए हैं, यानी वो जा रही हैं तो हम उन्हें शुभ यात्रा विश करने आए हैं और उन्हें अप्रिशिएट करने, उन्हें प्रोत्साहित करने आए हैं। Now I ask other speakers to speak, यानी अब जो बाकी के स्पीकर्स हैं मैं उनसे निवेदन करता हूँ कि वो भी आएँ, वो भी कुछ कहें। And afterwards Miss Pushpa will do summing up, और उसके बाद मिस पुष्पा जो हैं वो समिंग अप करेंगी, यानी वो कंक्लूडिंग स्पीच देंगी। उनकी स्पीच के बाद ये पार्टी ख़त्म हो जाएगी। और फ्रेंड्स इसी के साथ ये पोएम भी ख़त्म हो जाती है। पोएम भले ही बहुत सिंपल है, लेकिन पोएट ने बहुत ही ब्यूटीफुली इंडियन इंग्लिश को और साथ ही पोएम के जो ह्यूमरस टोन है उसे बहुत ही अच्छे से डिनोट किया है। तो फ्रेंड्स ये थी Nissim Ezekiel की poem Goodbye Party For Miss Pushpa T S.